नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका kabir study में। आज हम पढ़ने वाले हैं राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के बारे में, यानी कि कौन-कौन से सवाल हैं जो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति से बन सकते हैं। भारत के राष्ट्रपति कौन है इस टाइम और भारत के उपराष्ट्रपति कौन है प्रेजेंट टाइम में, उनके ऊपर जो हमारे सवाल बनते हैं, एमसीक्यूज़ बनते हैं एग्ज़ाम में, और किसी भी एग्ज़ाम के लिए ये चैप्टर काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि राष्ट्रपति से और उपराष्ट्रपति से सवाल बनते ही बनते हैं। इसके जो अनुच्छेद हैं सवाल उससे बनते हैं, और जो उस आर्टिकल में राष्ट्रपति से संबंधित क्या बातें कही गई हैं, वाइस president से संबंधित क्या बातें कही गई हैं, उनके बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे और एमसीक्यूज़ फॉर्म में पढ़ेंगे ताकि आप एग्ज़ाम रेडी फील करें और आप एग्ज़ाम में आसानी से कर सकें। इस video में जो एमसीक्यूज़ लिए गए हैं वह किसी न किसी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं, तो आप इसे पढ़ सकते हैं। इन सवालों को करने के बाद आप एग्ज़ाम में कॉन्फिडेंस के साथ बैठ सकते हैं और उसे अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति एमसीक्यूज़ फॉर UPSI 2021। तो आज का पहला सवाल ये है कि भारत का राष्ट्रपति किसका एक अभिन्न अंग है, यानी कि भारत का जो president है किसका, इन चारों में से किसका एक अभिन्न अंग है। सबसे पहले आप ये जान लो कि भारत का राष्ट्रपति इस टाइम कौन है, तो वो है आपके ramnaath kovind. ramnaath kovind जी भारत के प्रेजेंट टाइम में राष्ट्रपति हैं। और भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे, तो वो थे आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो सवाल ये पूछ रहा है कि भारत का राष्ट्रपति किसका एक अभिन्न अंग है, तो इसका ऑप्शन दिया गया है कि संसद यानी कि पार्लियामेंट, बी राज्यसभा, सी लोकसभा और डी मंत्री परिषद यानी कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका पार्लियामेंट यानी कि संसद। पार्लियामेंट यानी कि संसद, यानी कि भारत का राष्ट्रपति संसद का एक अभिन्न अंग है। अब सवाल ये उठता है कि जो भारत का पार्लियामेंट है वह किन तीन चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, तो वो आपके तीन हैं। पहला है भारत का राष्ट्रपति, ठीक, दूसरा है राज्यसभा और तीसरा है लोकसभा। यानी कि भारत के राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, ये तीनों से मिलकर हमारा पार्लियामेंट बना है। और इसका जो व्याख्यान दिया गया है, इसका जो व्याख्यान दिया गया है वो दिया गया है आपका अनुच्छेद 79 में। अनुच्छेद 79 में दिया गया है कि जो संसद है ये बना है आपका भारत का राष्ट्रपति, दूसरा है राज्यसभा और तीसरा है लोकसभा, ये तीनों से मिलकर बना हुआ है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका पार्लियामेंट यानी कि संसद। नेक्स्ट सवाल ये है कि राष्ट्रपति द्वारा संसद यानी पार्लियामेंट के दोनों सदनों यानी कि राज्यसभा और लोकसभा के लिए कुल कितने मेंबर को नामित किया जा सकता है।
ठीक है, जैसे कि आप सभी लोग जानते होंगे, अगर आप लोगों ने polity पढ़ा है तो राष्ट्रपति राज्यसभा और लोकसभा से कुछ मेंबर्स को नामित करता है, कुछ मेंबर्स को नॉमिनेट करता है। तो आपको बताना है कि दोनों को मिलाकर, दोनों को मिलाकर यानी कि कितने राज्यसभा से और कितने लोकसभा से व्यक्तियों को, मेंबर्स को नॉमिनेट किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा, तो दोनों मिलाकर कितने हो जाएंगे? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका फोर्टीन, फोर्टीन यानी कि चौदह। चौदह क्यों होगा? क्योंकि जो राष्ट्रपति है, जो राष्ट्रपति है वह लोकसभा से और राज्यसभा से कुछ मेंबर्स को नॉमिनेट करता है। तो जो, जो लोकसभा है उससे करता है आपका दो मेंबर, और जो राज्यसभा है उससे करता है आपका बारह मेंबर्स को, बारह सदस्य को नामित करता है राष्ट्रपति। दोनों को जोड़ देंगे तो आप चौदह हो जाएगा। ठीक है, यानी कि लोकसभा से दो मेंबर्स को नॉमिनेट करता है राष्ट्रपति और राज्यसभा से करता है बारह मेंबर्स को नॉमिनेट। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका चौदह। नेक्स्ट सवाल ये है कि उपराष्ट्रपति यानी वाइस president पदेन अध्यक्ष हैं। यहाँ पर पदेन हो जाएगा, पदेन अध्यक्ष हैं। तो बताना है आपको इन चारों में से किसका उपराष्ट्रपति वाइस president पदेन अध्यक्ष होते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका राज्यसभा। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका राज्यसभा। इसका जो व्याख्यान दिया गया है, इसका जो अनुच्छेद है वो दिया गया आपका 89 में, अनुच्छेद 89 में नवासी में दिया गया है कि उपराष्ट्रपति पदेन अध्यक्ष होता है राज्यसभा का। उपराष्ट्रपति पदेन अध्यक्ष होता है राज्यसभा का। ठीक है, और जो उपराष्ट्रपति है इनका मुख्य जो कार्य है वह है कि राज्यसभा की जो बैठक होती है उसकी अध्यक्षता करना। नेक्स्ट सवाल ये है कि उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति डैश डैश यानी कि जो उपराष्ट्रपति हैं उन चारों में से क्या है, उपराष्ट्रपति क्या है? क्या वह लोकसभा का सदस्य होता है या राज्यसभा का सदस्य होता है या किसी भी सदन का सदस्य होता है या संसद मेंबर्स नहीं होता है? इसमें से जो उपराष्ट्रपति है इन चारों में से क्या होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका संसद सदस्य नहीं होता है। जो उपराष्ट्रपति होता है वह संसद सदस्य नहीं होता है। इसका ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है कि किसने दो पूर्ण अवधियों तक भारत के उपराष्ट्रपति का पद संभाला था? ये काफ़ी आसान सवाल है। ठीक है, तो किसने दो पूर्ण अवधि यानी कि जो फुल टर्म्स, जो फुल टर्म्स उन्होंने बिताया अपने पद पर, तो भारत के उपराष्ट्रपति के कौन व्यक्ति हैं जो जिन्होंने दो पद लगातार संभाला? ठीक है, उपराष्ट्रपति का पद दो बार लगातार संभाला, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका एस राधाकृष्णन। एस राधाकृष्णन हमारे भारत के पहले उपराष्ट्रपति हैं जिन्होंने दो पूर्ण अवधियों तक भारत के उपराष्ट्रपति बने रहे। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका एस राधाकृष्णन। भारतीय संसद के अनुसार केंद्रीय मंत्री किसकी इच्छा रखने तक पद संभालेंगे? ठीक है, जो भारतीय संसद है उसके अनुसार जो केंद्रीय मंत्री हैं, जो हमारे केंद्रीय मंत्री हैं, किसकी इच्छा रहने तक पद संभालेंगे? ठीक है, तो किसकी इच्छा तक पद संभाल सकते हैं हमारे केंद्रीय मंत्री? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका भारत के राष्ट्रपति। भारत के राष्ट्रपति के इच्छा अनुसार तक, जब तक भारत के राष्ट्रपति चाहेंगे तब तक जो केंद्रीय मंत्री हैं अपने पद पर रह सकते हैं। ठीक है, जो केंद्रीय मंत्री हैं वह अपने पद पर रह सकते हैं। जैसे आप जानते होंगे कि जो केंद्रीय मंत्री होते हैं वह अपना शपथ लेते हैं राष्ट्रपति जी के सामने, तो राष्ट्रपति की इच्छा अनुसार तक, इच्छा तक केंद्रीय मंत्री अपने पद पर रह सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा भारत के राष्ट्रपति। ठीक है, कि राज्यसभा के सदस्य के निर्वाचन कितनी अवधि के लिए होता है? जो राज्यसभा के मेंबर्स होते हैं उनका जो निर्वाचन होता है कितनी अवधि, कितने समय के लिए होता है? ठीक है, ऑप्शन दिया गया है कि दो वर्ष, चार वर्ष, पाँच वर्ष और छः वर्ष। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका छः वर्ष। छः वर्ष के लिए राज्यसभा के सदस्य का निर्वाचन किया जाता है, छः वर्ष। ठीक है, इसमें कुछ और फैक्ट है जो आप लोगों को मालूम होनी चाहिए। जैसे राज्यसभा दिया गया ना, तो राज्यसभा में टोटल जो सदस्य हो सकते हैं 250 हो सकते हैं, 250 हो सकते हैं। प्रेजेंट टाइम 245 है, लेकिन 250 हो सकते हैं, यानी कि आप कह सकते हैं कि अधिकतम जो संख्या है सदस्य की वह 250 हो सकती है। ठीक है, और जो हमारे राज्यसभा, जो राज्यसभा से राष्ट्रपति के द्वारा कुल बारह कुल बारह मेंबर्स को निर्वाचित या इलेक्ट किया जा सकता है या नामित किया जा सकता है, बारह मेंबर्स को राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा से। ठीक है, तो और जैसे कि अभी बताया मैं आप लोगों को इस सवाल में कि जो राज्यसभा के मेंबर्स होते हैं वह अधिकतम छः साल के लिए अपने पद पर रह सकते हैं या उनका जो निर्वाचन है छः वर्ष की अवधि तक होता है। ठीक है, और हर दो साल की समाप्ति पर और हर दो साल की समाप्ति पर एक तिहाई जो मेंबर्स होते हैं उनका जो सेवानिवृत्त हो जाते हैं, जो सेवानिवृत्ति हो जाते हैं। आप ये कह सकते हैं आसानी से कि जो राज्यसभा के मेंबर्स होते हैं वह छः वर्ष के लिए उनका निर्वाचन होता है, ठीक, क्लियर, ठीक है। लेकिन जब इनका कार्यकाल दो वर्ष पूरा हो जाता है तो दो वर्ष के समाप्ति के बाद हर दो वर्ष पर एक बटे तीन यानी कि एक तिहाई जो मेंबर्स होते हैं उनका जो अवधि है समाप्त कर दिया जाता है, ठीक है। फिर चुनाव होता है, फिर छः वर्ष के लिए चुने जाते हैं, यानी कि दो हर दो दो वर्ष पर एक एक तिहाई जो मेंबर्स होते हैं उनका जो निर्वाचन की अवधि है वो समाप्त हो जाती है, फिर नए मेंबर्स आते हैं राज्यसभा में। आगे देखते हैं कि राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य नामित किए जाते हैं। अभी बताया मैं आप लोगों को कि राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति द्वारा टोटल बारह जो सदस्य हैं, जो मेंबर हैं, वो नामित किए जाते हैं, ठीक है, बारह मेंबर नामित किए जाते हैं। अभी जो बारह मेंबर हैं ये किस किस फील्ड से आते हैं, ये एग्जाम में आता है कि जो बारह मेंबर चुने जाते हैं राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा से, वे कौन कौन से फील्ड, कौन कौन से क्षेत्र से आते हैं, ठीक है। तो अनुच्छेद अस्सी में दिया गया है, अनुच्छेद आर्टिकल अस्सी, आर्टिकल अस्सी में दिया गया है कि राष्ट्रपति जो है वह राज्यसभा से टोटल बारह सदस्य को नामित कर सकता है, और वो जो बारह मेंबर्स हैं वो आते हैं आपके कला से, यानी कि आर्ट से, साहित्य से, विज्ञान व सामाजिक जो सेवा है, ये तीन चार फील्ड से वो लोग आते हैं। आगे देखते हैं कि यदि लोकसभा का अध्यक्ष, यदि जो लोकसभा का अध्यक्ष है वह त्यागपत्र देना चाहे तो वह अपना त्यागपत्र निम्नलिखित में से किसको संबोधित करके देगा, ठीक है। जैसे कि आप जानते हैं कि इस टाइम हमारे लोकसभा का अध्यक्ष कौन है, तो प्रेजेंट टाइम जो हमारे लोकसभा के अध्यक्ष हैं वो हैं ओम बिरला, ओम बिरला। और इनकी जो संसदीय क्षेत्र हैं, संसदीय क्षेत्र हैं वो है आपका कोटा, ठीक है, कोटा से हैं। तो इस समय कौन है, ओम बिरला। ओम बिरला लोकसभा के अध्यक्ष हैं। अगर ओम बिरला जी, अब मान लीजिएगा अगर ओम बिरला जी जो अध्यक्ष हैं लोकसभा के, ये त्याग पत्र देना चाहें तो वह अपना त्याग पत्र निम्नलिखित में से किनको संबोधित करके दे सकते हैं। तो आसान सवाल है, इसको दे सकते हैं उपाध्यक्ष, जो उपाध्यक्ष है लोकसभा का, उनको संबोधित करके ये अपना त्याग पत्र दे सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है और आज का आखिरी सवाल कि जब राष्ट्रपति, जब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के पद एक साथ खाली हों, जब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के पद एक साथ खाली हों तो राष्ट्रपति पद पर अस्थायी रूप से कौन काम कर सकता है या करता है।
काफ़ी आसान सवाल है। सवाल ये पूछ रहा है कि अगर राष्ट्रपति जी नहीं हैं, अगर राष्ट्रपति जी नहीं हैं और उपराष्ट्रपति, देखिए क्या होता है कि अगर राष्ट्रपति नहीं होता है, ठीक है, तो उस टाइम उपराष्ट्रपति उनके कार्यकाल को या पदभार को संभालते हैं। जब तक राष्ट्रपति जी नहीं आते हैं तब तक उपराष्ट्रपति तब तक उपराष्ट्रपति उनके कार्यभार को संभालते हैं। अगर राष्ट्रपति भी ना हो, ठीक, और उपराष्ट्रपति भी ना हो, तब उस खाली स्थान को या पदभार को कौन संभालेगा अस्थायी रूप से, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका कि भारत का मुख्य न्यायाधीश, भारत का मुख्य न्यायाधीश जो है, अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के पद खाली हों तो अस्थायी रूप से भारत के मुख्य न्यायाधीश जो हैं वह कार्यभार संभाल सकते हैं। तो ये रहे आज के आपके 10 सवाल जो किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। ये सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसे 2-3 बार रिपीट कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कर लीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर लीजिए। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।